कभी सुनसान सड़क पर चलते हुए आपको भी ख्याल ज़रूर आया होगा कि आखिरकार दुनिया के आखिरी छोर तक पहुँचाने वाली भी कोई सड़क तो होगी। जी हाँ, ये सड़क है। इस सड़क के आगे दुनिया खत्म हो जाती है। वहाँ से आगे जाने का कोई भी रास्ता नहीं है। आप चाहे तो यहाँ जा भी सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको एक शर्त माननी होगी। दुनिया इतनी बड़ी है, लेकिन इसका भी कोई आखिरी छोर तो होगा ही, जहाँ से आगे जाने का कोई भी रास्ता नहीं हो। इस सवाल का जवाब ढूँढने के लिए आपको रुख करना होगा north pole का, क्योंकि यही वो जगह है जहाँ जाकर दुनिया खत्म हो जाती है। चलिए आपको दुनिया की आखिरी सड़क e-69 के बारे में कुछ दिलचस्प बातें बताते हैं। ये तो हम सभी जानते हैं कि धरती का सबसे सुदूर इलाका north pole यानी उत्तरी ध्रुव है। यही वो जगह है जहां पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है। इस जगह पर norway नाम का देश पड़ता है। दिलचस्प बात यह है कि norway में ही वो आखिरी सड़क है जहां से दुनिया खत्म हो जाती है। इसके आगे जाने का कोई भी रास्ता नहीं है। आगे का रास्ता प्रतिबंधित होने की वजह यह है कि यहाँ से सिर्फ बर्फ ही बर्फ और समुद्र ही समुद्र दिखने लगता है। दुनिया की आखिरी सड़क होने की वजह से लाजमी है कि लोग इस पर जाना चाहते हैं, इसे देखना चाहते हैं कि दुनिया का आखिरी छोर कैसा लगता है। फिर भी आपको बता दें कि e-69 पर अकेले जाना या ड्राइविंग करना प्रतिबंधित है। अगर आपको इस सड़क की सैर करनी है तो आपको ग्रुप में जाना पड़ेगा। दरअसल बर्फ से ढकी होने के वजह से यहाँ जाने वाले अक्सर रास्ता भूल जाते हैं। ठंड ज्यादा होने की वजह से इस जगह पर खो जाने के बाद वापस लौटना मुश्किल सा हो जाता है। यही वजह है कि 14 किलोमीटर लंबे इस रास्ते पर कोई भी अकेला नहीं जाता। साल 1930 तक यहाँ कोई भी बाहर जाके कुछ भी नहीं करता था। सारी आजीविका मछली पालन पर निर्भर थी। 1934 के बाद यहाँ लोगों ने आना जाना शुरू किया और पर्यटन की संभावनाएं काफी बढ़ गई। यहाँ आकर लोगों को एक खोई हुई दुनिया का एहसास होता है। यहाँ आकर सनसेट यानी डूबते हुए सूर्य को देखने का अलग ही अनुभव है। हालांकि north pole पर होने की वजह से गर्मियों में यहाँ सूरज डूबता ही नहीं और सर्दियों में छह महीने तक दिखाई ही नहीं देता, यानी करीब छह महीने तक लोग रात के अंधेरे में ही रहते हैं। गर्मी में यहाँ तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है, जबकि ठंड में ये माइनस पैंतालीस डिग्री तक नीचे चला जाता है। ऐसी ही रोचक वीडियो सबसे पहले पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को धीरे से प्रेस कर दें।